kangana ranaut ने koffee with karan डेब्यू कर लिया है और अपने डेब्यू के साथ ही उन्होंने धमाका कर दिया है। कंगना को हमेशा खुलकर बोलने के लिए जाना जाता है। एपिसोड के पहले सेकंड से लेकर आखिरी तक kangana ranaut ने करण जौहर को इतने ताने मारे हैं कि वो भी याद रखेंगे। कंगना ने बॉलीवुड में हर गलत चीज का साथ ना देते हुए उसके बारे में खुलकर बोला, इतना कि सैफ और करण जौहर की बोलती ही बंद हो गई। करण जौहर ने कंगना से शाहिद के बिहेवियर पर सवाल किए तो उन्होंने कहा, शाहिद बेहद मूडी हैं। जब उनका मूड अच्छा होता है तो वो कभी पूरी कास्ट एंड क्रू के लिए घर से नाश्ता ले आते हैं, फिर कुछ दिन उनका मूड खराब हो जाता है। ऐसे में वो तुम्हारी तरफ सुसाइड बॉम्बर की तरह देखते हैं। जब होस्ट करण ने कंगना से शाहरुख, आमिर और सलमान में किस सुपरस्टार के साथ काम करने की बात पूछी तो जवाब में उन्होंने कहा, किसी के साथ नहीं, मैं किसी ऐसे व्यक्ति के साथ काम नहीं करना चाहती जिसका फिल्म में मुझसे ज्यादा रोल हो। जब होस्ट करण जौहर ने जोड़ी से पूछा कि क्या आपको किसी स्टार की फिल्म सुपरहिट होने पर जलन हुई है, इस पर kangana ranaut बोली, हाँ, ये एक ह्यूमन इमोशन है, जैसे कि दंगल ने इतनी कमाई की कि 700 करोड़ कमा लिए। और तो और कंगना ने करण जौहर पर बॉलीवुड इंडस्ट्री में भाई भतीजावाद को बढ़ावा देने का आरोप लगा दिया। कंगना कहती हैं कि अगर कभी मेरी बायोपिक बनी तो करण उसमें एक ऐसे बॉलीवुड के मशहूर व्यक्ति का रोल निभाएंगे जो बहुत शातिर होगा और इंडस्ट्री से बाहर के लोगों को काम नहीं करने देगा, जो भाई भतीजावाद को बढ़ावा देगा और मूवी माफिया कहलाएगा। ऐसे में कंगना के ये आरोप सुनकर करण जौहर भी चौंक गए। कंगना ने तो करण को ये बात भी याद दिला दी कि करण ने अपने शो में कंगना की अंग्रेजी का मजाक उड़ाया था, लेकिन कंगना ने अपनी अंग्रेजी का सारा श्रेय भी करण को ही दिया, क्योंकि उनके ही कारण कंगना ने अपनी अंग्रेजी पर काम किया। कंगना ने कहा कि तुम्हारे मजाक उड़ाने के ही कारण मैं आज यहाँ पर पहुँची हूँ। अगर वो सब रिजेक्शन ना हुए होते तो शायद मैं आज यहाँ ना होती। मेरी अंग्रेजी से लेकर मेरी शक्ल तक सभी चीजों का मजाक उड़ाया गया है। अभी वीडियो को लाइक करें, share करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.